हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके चैनल Brainfood में। इस वीडियो में हम जो BA programme के जो स्टूडेंट हैं 6th semester के, जिनका डिसिप्लिन सब्जेक्ट है political science का, जिसका आपके बुक का नेम क्या है, अंडरस्टैंडिंग globalization. तो जैसे कि आपने देखा कि जो आपको मैंने इसकी जो यूनिट फर्स्ट थी वो मैंने आपको इस चैनल पे प्रोवाइड करवा रखी है। अगर जिन बच्चों ने वो वीडियो नहीं देखी होगी तो वो वीडियो देख लेना। इसमें मैं आपको पहले बता देती हूँ, एक बार आपको मैं ओवरव्यू, ओवरव्यू दे देती हूँ कि हमने किस टाइप से उसको कंप्लीट किया था। तो जैसे कि आपने देखा था यूनिट फर्स्ट में आपके दो चैप्टर्स थे, chapter first and chapter second. इसमें हमने जाना था जो चैप्टर फर्स्ट था कि आखिर में जो वैश्वीकरण है, जो globalization है, आखिर में वो है क्या, उसका अर्थ क्या है, उसकी परिभाषाएँ क्या हैं, उसका इतिहास क्या रहा है, इन सब चीज़ों के बारे में हमने इसमें डिस्कस किया था। ऐसी जो आपका चैप्टर सेकंड था उसमें था कि जो वैश्वीकरण के जो आयाम हैं, राजनीतिक आयाम हो गया, आर्थिक आयाम हो गए, रा-, सांस्कृतिक आयाम और तकनीकी आयाम, इन चारों आयामों के बारे में हमने उसमें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है। जिन बच्चों ने वो वीडियोस नहीं देखी होंगी तो वो वीडियोस उन बच-, वो बच्चे देख लें। एक बार आप उस वीडियो को देख लेंगे तो जो भी आपके डाउट होंगे वो आपको सब क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे ही जो आपकी यूनिट सेकंड है, इसमें हम यूनिट सेकंड के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि जो यूनिट सेकंड आपकी, इसमें आपका चैप्टर फर्स्ट आपका कौन सा हो गया, संयुक्त राष्ट्र है। ऐसे जो आपका चैप्टर सेकंड है वो क्या हो गया आपका, विश्व व्यापार संगठन W T O, world trade organisation. And आपकी क्या है, बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो एम एन सीज होती हैं वो हैं, इनके बारे में पढ़ेंगे। ऐसी जो आपका चैप्टर थर्ड है वो आपका हो जाता है ब्रिक्स, इनके बारे में। तो जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि आपकी जो इस वीडियो में हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में, ठीक है। कि आखिर में जो संयुक्त राष्ट्र संघ है क्या, इसमें आपको ओवरव्यू बता देती हूँ कि हम इसमें किन किन टॉपिक्स पे आपको मैं बताऊंगी। कि इसमें तो आप ये जानेंगे कि आखिर में संयुक्त राष्ट्र संघ का इतिहास क्या रहा है, जो संयुक्त राष्ट्र संघ है इसको बनाने की क्यों नीड लगी सबको, और ये हम इसमें देखेंगे कि संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख अंग जो आपके इसके जो वो हैं अंग हैं, जो छह प्रकार के अंग हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के, इनके बारे में देखेंगे। प्लस हम जो संयुक्त राष्ट्र संघ की जो विभिन्न एजेंसियां हैं, जो विभिन्न संगठन हैं, उनके बारे में भी देखेंगे, जैसे यूनिसेफ हो गया आपका, डब्ल्यू टी ओ हो गया, या फिर आपका वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हो गया, इनके बारे में देखेंगे। और इनकी चुनौतियां और इनके क-, कार्य उद्देश्य कि आखिर में जो संयुक्त राष्ट्र संघ का क्या उद्देश्य है, उनकी क्या विशेषताएं हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो ये तो मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दी कि हम इसके अंदर, इस वीडियो के अंदर क्या-क्या किन किन टॉपिक्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो आइए अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं कि किसी भी चीज़ के बारे में पढ़ने से पहले आपको उसके पास्ट के बारे में पता होना चाहिए। मान लीजिए आपको आखिर में संयुक्त राष्ट्र संघ है वो था क्या, उसने वो चीज़ है क्या, आज के टाइम पे वो किस टाइप से वर्क करती है, तो उनके बारे में हमें, अगर हमें पास्ट पता होगा तो हम क्या प्रेजेंट अच्छे से इसके हमें प्रेजेंट के बारे में जान पाएँगे कि आखिर में इसका क्या काम है। तो यही है कि फर्स्ट ही तो हमें ये पता होना चाहिए कि इसका अर्थ क्या है, जो संयुक्त राष्ट्र संघ है वो है क्या चीज़। तो मैं आपको थोड़ा सा इसके पहले एक ओवरव्यू बता देती हूँ कि जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, वो कब से कब तक हुआ है, 1914 से लेके 1918 के बीच में, ठीक है। इस बीच हमारा जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था। तो ये जो संयुक्त राष्ट्र संघ है इसको बनाने की क्यों नीड हुई, क्यों आखिर में ये बनाया गया और इसका कार्य क्या है, इन शॉर्ट वे में मैं आपको इसमें बताती हूँ कि आपने देखा था जब हमारा प्रथम विश्व युद्ध हुआ था तो उस टाइम पे हमारे देश में एक तरीके से बहुत ज़्यादा क्या होता, नुकसान हुआ था, बहुत ज़्यादा एक तरीके से तबाही मच गई थी पूरे विश्व स्तर पर, लोगों में आपस में बहुत ज़्यादा जान मान की हानि हुई थी। तो यही है कि प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918 लगभग पाँच सालों तक चला था और इस युद्ध में काफ़ी ज़्यादा जान मान की हानि भी हुई, जिससे पूरा विश्व डर गया था। इसलिए जो देश था, वो जो विश्व थे, वो क्या नहीं चाहते थे कि दोबारा से इस टाइप का कोई युद्ध हो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वास्ट लेवल पे बहुत ज़्यादा डेंजरस था। कोई भी युद्ध क्या कभी अच्छा होता है? नहीं होता। ये बहुत ज़्यादा नुकसानदायक था किसी भी देश के लिए या किसी भी उसके लिए, एक संगठन के लिए, किसी भी चीज़ के लिए क्या था, ये बहुत ज़्यादा नुकसानदायक था विश्व स्तर पर, चाहे वो कोई छोटा देश हो चाहे वो कोई बड़ा देश हो, सबके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक था। जिस कारण से सभी लोग, सभी देशों को क्या लगने लग गया, सभी को ये नीड लगने लग गई कि एक ऐसा संगठन होना चाहिए जो क्या कर सके, युद्धों को शांत कर सके, मतलब कि देश में क्या बना सके, शांति को स्थापना कर सके, शांति की स्थापना कर सके। तो उनको इस टाइप की नीड लगने लग गई सभी देशों को। तो इसीलिए उस टाइम पे क्या किया गया, दस जनवरी 1920 को एक लीग ऑफ नेशन बनाया गया, जो क्या करे, जिसका उद्देश्य उन्होंने क्या रखा था कि ये क्या कर सके, विश्व में शांति की स्थापना कर सके। परंतु जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा द्वितीय विश्व युद्ध हो रखा है, तो अब आप सोच रहे होंगे कि जब लीग ऑफ नेशन की स्थापना हो गई थी, जिससे कि विश्व में स्थापना शांति स्थापित हो जाएगा, तो फिर क्यों एक तरीके से द्वितीय विश्व युद्ध हुआ? तो इसके भी रीज़न है। क्यों? क्योंकि जो ये संगठन था वो क्या नहीं कर पाया था, अपना कार्य अच्छे से नहीं कर पाया था। जो ये संयुक्त राष्ट्र जो लीग ऑफ नेशन बना था, इसका नेम था लीग ऑफ नेशन, ठीक है, हिंदी में भी इसी को हम यही लिखते हैं, लीग ऑफ नेशन। ये इसका नेम था, इसका पुराना नेम था एक तरीके से मैं आपको कहूँ तो संयुक्त राष्ट्र संघ का पुराना नाम आप लीग ऑफ नेशन देख सकते हैं। और ये क्या नहीं था, ये ज़्यादा प्रभावशाली नहीं रहा था, क्योंकि क्योंकि क्या नहीं कर पाया था, ये द्वितीय विश्व युद्ध को नहीं रोक पाया था। अगर ये ज़्यादा प्रभावशाली होता, ज़्यादा इफेक्टिव होता, अगर बहुत से अच्छे जो राष्ट्रीय देश हैं वो इसमें इन्वॉल्व होते, तो क्या कभी द्वितीय विश्व युद्ध होता? नहीं हो पाता। तो इसलिए ये क्या नहीं, कैसा नहीं था, ज़्यादा प्रभावशाली नहीं था, जिस कारण से क्या हुआ, हमारा द्वितीय विश्व युद्ध हो हुआ था।
तो यही है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की आखिर में स्थापना कैसे हुई, अब हम इसके बारे में जानते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध और संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना, क्योंकि जैसे ही द्वितीय विश्व युद्ध हुआ उसके समाप्त होने के बाद हमारा संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। जैसे कि आपने अभी देखा कि हमारा प्रथम विश्व युद्ध हुआ तो उस, उसमें बहुत ज़्यादा जान मान की हानि हुई थी प्रथम विश्व युद्ध में, तो जिस वजह से प्रथम विश्व युद्ध के समाप्त होने के बाद क्या किया गया था, आ, वो किया गया था, लीग ऑफ नेशन की स्थापना की गई थी। परंतु लीग ऑफ नेशन इतने अच्छे से वर्क नहीं कर पाया था, जिस कारण से क्या हुआ, फिर द्वितीय विश्व युद्ध हुआ और द्वितीय विश्व युद्ध होने के समाप्त होने के बाद फिर इसमें बहुत ज़्यादा मॉडिफिकेशन किए गए लीग ऑफ नेशन के अंदर, और तब जाके संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई। इन शॉर्ट वे में मैंने आपको बता दिया, परंतु मैंने लिख के रखा है, मैं आपको ये भी पढ़ के बता देती हूँ कि द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ, आपको पता ही कि जो हमारा द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था 1939 से लेकर 1945 तक हुआ था, ठीक है, लगभग सात सालों तक चला था। और यह युद्ध प्रथम विश्व युद्ध से भी ज़्यादा क्या था, विनाशकारी था। वो युद्ध पाँच साल तक चला था, ये युद्ध कहाँ तक चला था, सात सालों तक चला था, जिसने क्या किया था, पूरे विश्व को हिलाकर रख दिया, क्योंकि इस युद्ध में परमाणु हमले भी हुए थे। आप जानते ही हैं कि जो द्वितीय विश्व युद्ध था वो कितना ज़्यादा खतरनाक विश्व युद्ध हुआ, और विश्व के देशों को इस बात से डर होने लगा था कि कहीं भविष्य में तीसरा विश्व युद्ध ना हो जाए। इसलिए सभी देशों ने मिलकर एक शक्तिशाली संगठन के निर्माण के बारे में विचार किया कि अगर तृतीय विश्व युद्ध होता तो वो और ज़्यादा वो होता, भयावह होता, बहुत ज़्यादा और ज़्यादा डेंजरस होता। इसलिए जो सभी देश थे उन्होंने सब में आपस में में मिलकर उन्होंने डिसाइड किया कि हमें एक संगठन ऐसा स्थापित करना चाहिए जो क्या कर सके, विश्व में शांति की बहाल कर सके, विश्व में शांति स्थापित कर सके। और इस प्रकार जो लीग ऑफ नेशन को हटाकर 24 अक्टूबर 1945 को क्या किया गया था, UNO, it means United Nation Nations Organisation, Sanyukt rashtra sangh की क्या की गई थी, स्थापना की गई थी। तो आप देख सकते हैं कि संयुक्त लीग ऑफ नेशन को हटाकर, it means League of Nation में ही मॉडिफिकेशन करके उसको एडिट कर कर उसमें क्या किया गया, उसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करके उसके अंदर और ज़्यादा शक्तिशाली देशों की इन्वॉल्वमेंट को रखकर इस संगठन की स्थापना की गई और उसका नेम क्या रखा गया, Sanyukt rashtra sangh, it means United Nation Organisation, UNO, ठीक है। तो यही चीज़ था। तो अब आपने देख लिया कि किस टाइप से जो हमारा संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी, कब हुई थी, 1945 में, ठीक है। ये डेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस दिन हम ये एक तरीके से डे भी मनाते हैं। अब इसमें यही है कि सन 1939 में इसको और मैंने थोड़ा सा आ, मतलब आपको एक्सप्लेन करके लिख रखा है कि 1939 में द्वितीय विश्व प्रारंभ हो गया, जो प्रथम विश्व युद्ध से अधिक भयंकर और विनाशकारी था। और द्वितीय विश्व युद्ध से बड़े-बड़े राष्ट्र भी घबरा उठे थे, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये इतना ज़्यादा डेंजरस हुआ था नहीं, इतना ज़्यादा इसमें नुकसान हुआ था, क्योंकि बहुत परमाणु बमों का भी यूज़ किया गया, जिसके कारण क्या हो गया था, पूरे देश की जो स्थिति थी वो बहुत डगमगा गई थी, हिल गई थी, क्योंकि इसमें जन धन की बहुत हानि हो चुकी थी। और विज्ञान के नवीन आविष्कारों जैसे मशीन गन तथा परमाणु बम से लड़े गए युद्ध से हुए विनाश से जन सामान्य को भयभीत कर दिया था, ठीक है।
अतः मानव सभ्यता के विनाश को रोकने के लिए विश्व के राष्ट्रों ने विश्व शांति तथा सुरक्षा के लिए स्थायी विश्व संगठन की स्थापना हेतु सजग तथा सामूहिक प्रयास आरंभ किए। तो यही बात है कि आखिर में जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था वो इतना ज़्यादा डेंजरस था, इतना ज़्यादा भयावह था कि लोग जो देश थे उनको ये नीड लगने लग गई कि ऐसा एक संगठन होना चाहिए जो क्या कर सके, विश्व में शांति की स्थापना कर सके। और ऐसे विश्व संगठन के निर्माण के लिए 1949 1941 से विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों में विचार किया गया और इस प्रकार नाइन सन 1945 में दो माह तक चले सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में दस हज़ार शब्दों वाले एक मसौदे पर 50 राज्यों ने हस्ताक्षर कर इस संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की थी। It means 50 राज्यों ने इस पर सहमति, इसका चार्टर बनाया। चार्टर अगर आप ये वर्ड कहीं देखें तो इसका मतलब होता है कि किसी का भी एक तरीके से नियम वो करना, एक जैसे आप देखते हैं कि आपका संविधान कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया है तो इस टाइप से इसमें नियम कानून बंधे हुए होते हैं, तो इसी टाइप से हम इसको चार्टर कहते हैं इस लैंग्वेज, इसकी लैंग्वेज में संयुक्त राष्ट्र संघ के। तो ये 24 अक्टूबर 1945 तक विश्व के सभी बड़े राष्ट्रों ने संयुक्त राष्ट्र संघ के घोषणा पत्र को स्वीकार किया और 24 अक्टूबर ही संयुक्त राष्ट्र संघ की क्या कहते हैं, स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाने लग गया। तो ये आपने देख लिया। अब आप देख सकते हैं कि आज तक द्वितीय विश्व युद्ध के बाद कभी भी हमारा जो तृतीय विश्व युद्ध हुआ कभी नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि ये अपना कार्य बहुत अच्छे से सुचारू रूप से आज तक करते आ रहा है, तभी तो हमारे विश्व में इतनी शांति बन, बनाई बनी हुई है, क्योंकि ये अपना कार्य क्या कर रहा है, सुचारू रूप से कर रहा है। अगर ये अपना कार्य लीग ऑफ नेशन की तरह अच्छे से नहीं करता तो तृतीय विश्व युद्ध भी ज़रूर होता ही होता। तो इसलिए जो ये द्वितीय विश्व युद्ध पे ही हमारे जो ये है, ये एक तरीके से कायम है, शांति बनी हुई है हमारे पूरे विश्व में। तो ये इसी वजह से पॉसिबल हो पाया क्योंकि ये जो संयुक्त राष्ट्र संघ है वो अपना कार्य बहुत अच्छे से कर रहा है। आपने शीत युद्ध के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा। आपके जिस सब, आ, कई बच्चों के पास 6th semester में भी हिस्ट्री सब्जेक्ट होगा तो उसका फर्स्ट चैप्टर आपका शीत युद्ध होगा। तो शीत युद्ध के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। शीत युद्ध ऐसा युद्ध नहीं था जिसमें हमने क्या किया था, हथियारों का यूज़ किया, यूज़ किया था। ये आपका बिना हथियारों का एक तरीके से आ, एक बोलते हैं ना कि हम ओनली डिबेट करते हैं कि सिर्फ बातों बातों से लड़ाई करना, ये इस टाइप का युद्ध था जो शीत युद्ध था। तो इसलिए हम इसको तृतीय विश्व युद्ध नहीं कहते। शीत युद्ध मतलब कि कोल्ड वॉर हो गया, मतलब कि एक तरीके से शांति बनाए हुए क्या करना, युद्ध को करना, तो ये आपका शीत युद्ध होता है। तो यही चीज़ था कि आज तक क्या नहीं हो पाया, फिर तृतीय विश्व युद्ध नहीं हो पाया। तो इसमें मैंने यही इन शॉर्ट वे में अपने इन शॉर्ट नोट में लिख रखा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना लीग ऑफ नेशन के उत्तराधिकारी के रूप में की गई थी। द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के एकदम बाद 1945 में ही इसे क्या किया गया था, स्थापित किया गया था। 24 अक्टूबर को, 24 अक्टूबर 1945 में क्या किया गया था, इसकी स्थापना की गई थी संयुक्त राष्ट्र संघ की। और इसमें कितने देशों ने वो किए थे, हस्ताक्षर किए थे, 51 देशों द्वारा संयुक्त राष्ट्र संघ के घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर करने के साथ इस संगठन की क्या हो गई थी, स्थापना हो गई थी।
तो इसमें यही बस लिखा हुआ है, मैंने इसको शॉर्ट में लिख के दे दिया कि हाँ आपको एक कंसाइज वे में मैं आपको ये चीज़ें लिख दूँ, जितना भी अभी आपने पढ़ा प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध को मिलाकर, तो यही है, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हो गई और संयुक्त राष्ट्र संघ का अपना संविधान है जिसे क्या कहा जाता है, चार्टर कहा जाता है, मतलब नियम कानून। चार्टर को क्या कहेंगे आप, एक तरीके से कह सकते हैं कि जो रूल रेगुलेशंस डिसाइड किए जाते हैं उसी को हम चार्टर कहते हैं। तो इसका एक अपना अलग से अपना संविधान है। अब हम देखते हैं कि यूएनओ के क्या उद्देश्य है, आखिर में इसका क्या मोटिव है, इसका क्या पर्पज़ है। कोई भी आप काम करते हैं, मान लीजिए आपको आज आप पढ़ रहे हैं तो पढ़ाई भी आप किसी उद्देश्य से करेंगे, किसी मोटिव से ही करेंगे कि हाँ आपको अपनी लाइफ में सेटल होना है, या आपको बहुत ज़्यादा मनी कमानी है, या फिर आपको अपने पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा खुश रख देखना है, तो आप इसलिए बहुत ज़्यादा हार्ड स्टडी करते होंगे। तो कोई ना कोई सबका मोटिव होता है। तो इसी टाइप से इसका क्या मोटिव है हम इसके बारे में देखते हैं। तो जो यूएनओ है उसका क्या मोटिव है कि विवादों को बातचीत से हल करना, कि कोई भी मान लो विश्व स्तर पे कोई भी लड़ाई झगड़ा होता है उसको हम क्या कर सकें, हम बातचीत करके ही उसको क्या कर सकें, सॉर्ट आउट कर सकें। विश्व में युद्धों को रोकना, शांति की स्थापना करना, पर्यावरण की रक्षा करना या मानवाधिकार की रक्षा करना या सामाजिक आर्थिक सहयोग और विकास को बढ़ावा देना, तो ये इसका पर्पज़ है, ठीक है। अब मैंने इसको इसी को एक्सप्लेन करके अच्छे से इन पॉइंट्स को लिख रखा है। जैसे अब ये विश्व में शांति स्थापना करना, तो मैंने इसी को क्या कर रखा है, एक्सप्लेन करके लिख रखा है। तो इसमें जैसे ये है इसके उद्देश्य में अंतर्राष्ट्रीय शांति, तो इसमें क्या है लिखा कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा कायम रखना, आक्रामक कार्रवाई को रोककर शांति और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा के खतरों को कर रोकने के लिए सामूहिक प्रयास करना, ये इसका उद्देश्य होता है कि शांतिपूर्वक उपायों से उन विवादों का क्या किया जा सके, हल निकाला जा सके, हम बातचीत करके क्या कर सके, विश्व में शांति की स्थापना कर सके। तो इसका एक ये उद्देश्य है कि अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे, इंटरनेशनली लेवल पे क्या हो, शांति बहाल हो। नेक्स्ट है कि विविध राष्ट्रों के बीच सहयोग स्थापित करना। एक इसका मोटिव ये भी है कि जो भी विश्व में देश हैं उनमें आपसी में क्या हो, सहयोग स्थापना हो, मतलब आपस में क्या हो, इनमें अंतर संबंध हो। जैसे आप देखते ही हैं कि हमारा चीन से कितना भी लड़ाई झगड़ा रहता है, या फिर मतलब अन्य स्टेट से भी, मतलब अदर स्टेट से भी अगर आप देखें, अगर वाद विवाद रहता भी है तभी भी हमारे जो मतलब वो हैं संबंध हैं, सामानों की आवाजाही हो गई, जो आपके होते हैं आयात निर्यात, ये हमारा सुचारू रूप से चलता रहता है। किस कारण से ये पॉसिबल हो पाया कि हम लड़ाई झगड़े नहीं कर पाते, क्योंकि जो यूएनओ है वो क्या करता है, शांति की स्थापना रखता है पूरे विश्व स्तर पे, कि कोई भी जो कोई भी नियम कानून से अगर कोई भी देश चलता है तो वो उतना ही अच्छे से चलता है। तो जैसे आपने अगर घर में भी देखते होंगे कि अगर घर में भी रूल रेगुलेशंस हो, अगर माता पिता ने कुछ डिसाइड कर रखा है कि हाँ ऐसे करना चाहिए, ऐसे नहीं करना चाहिए, ये चीज़ घर में अलाउड है, तो वो घर उतना ही सुख सुविधा से और अच्छे से चलेगा। कोई भी जो भी गार्जियन होता है, बड़े जो लोग होते हैं, अगर वो कुछ रूल रेगुलेशन रखते हैं घर के अंदर, तो वो अगर फॉलो करते हैं सभी मेंबर्स, तो वो घर उतना ही अच्छे से सुचारू रूप से चल पाता है। तो उसी टाइप से एक देश भी है, अगर देश में भी रूल रेगुलेशंस अच्छे से बने रहेंगे, उसी रूल रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग सब देश काम करेगा, तो कोई भी क्या क्या, क्या होगा, वो अच्छे से वर्क कर पाएगा। अगर कोई भी एक राष्ट्रीय अगर उससे भटक कर अपनी राह मतलब बदल देता है और उसके अगेंस्ट कार्य करता है, तो बाकी जितने भी देश होंगे वो आपस में मिलकर उसके अगेंस्ट कार्यवाही करेंगे। तो ये चीज़ हो जाती है जिससे कि कोई भी राष्ट्र क्या नहीं कर पाता, गलत फैसला नहीं ले पाता, कोई गलत कार्य नहीं करता है। तो यही है कि विभिन्न राष्ट्रों के बीच समान अधिकार, स्वाभिमान और जनता के आत्मनिर्णय के अधिकार के आधार पर मैत्रीपूर्ण संबंधों की स्थापना, इसका एक ये भी पर्पस रहता है। तथा विश्व शांति और सुदृढ़ करने के लिए विविध उपाय करना कि विश्व में शांति बनाई जा सके, इसके लिए भी बहुत से नियम कानून को बनाया जाता है। तो यही एक इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट इसका उद्देश्य है युद्ध से बचना। एक तो है अंतर्राष्ट्रीय शांति स्थापना करना, एक आपसी सहयोग स्थापना करना, तीसरा है आपका युद्ध से बचाना। तो इसकी स्थापना किसी भी खतरे को रोकने और समाप्त करने तथा शांति स्थापना जैसे मूल्यवान उपायों के लिए की गई है। इसे किसी भी प्रकार की विश्व शांति भंग करने वाले आक्रमण को समाप्त करने के लिए बनाया गया है। और ये एक ऐसा का संगठन है ना जिसके द्वारा शांतिपूर्ण तरीके से संघर्ष को क्या किया जा सकता है, हल किया जा सकता है। फोर्थ आपका उद्देश्य है कि अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं को हल करने के लिए, कि जो अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल लेवल पे कोई भी अगर प्रॉब्लम रहती है, किसी भी राष्ट्र में, कोई भी देश में, किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम होती है, तो वो उसको क्या करता है, यूएनए क्या करता है, सॉर्ट आउट करता है, उसको प्रॉब्लम को सुनता है, क्या प्रॉब्लम है, किस देश से किसको प्रॉब्लम हो रही है और किस चीज़ के लिए प्रॉब्लम हो रही है, तो वो फिर उनके पास जा, उनके, उस संगठन के पास जो भी प्रॉब्लम जाएगी वो उसके बारे में सही निर्णय लेता है जो यूएनओ है। तो इस तरीके से क्या होगा, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे भी जो जितनी भी प्रॉब्लम्स होंगी उसको भी सॉर्ट आउट करने इसका ही एक मोटिव है। तो ये संयुक्त राष्ट्र संघ का निर्माण आपसी सहयोग से अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं को हल करने के लिए इसका निर्माण हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय महत्व को आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक तथा मानवीय समस्याओं के समाधान के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की प्राप्ति करना तथा मानव अधिकारों तथा मूलभूत संविधान संविधान स्वाधीनता के अधिकार तथा जाति, रंग, भाषा, इन सब पे भेदभाव को मिटाने के लिए। अब आप देखते होंगे कि कई देशों में ऐसा भी होता होगा, तो वो इन सब चीज़ों को देखता है कि कोई भी अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे कोई भी समस्या ऐसी उत्पन्न ना हो जो क्या कर सके, एक युद्ध को जन्म दे सके, जो युद्ध करने के लिए एक एक तरीके से आपकी चिंगारी का काम करे। तो वो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखता है कि कोई भी भेदभाव ना हो, चाहे वो लिंग के आधार पे हो, चाहे फिर चाहे धर्म के आधार पे, या फिर रंग या भाषा, इन सब चीज़ों पे वो क्या करता है, निगरानी रखता है। तो जिससे कि क्या ना हो, अंतर जिससे क्या हो सके, अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं को हल करने में ये क्या करता है, अपना एक तरीके से योगदान देता है। इसका एक ये भी मोटिव रहता है। नेक्स्ट है लोकतांत्रिक समानता स्थापित करना। एक इसका ये भी उद्देश्य है जो यूएनओ है कि क्या कर सके, लोकतांत्रिक समानता स्थापित कर सके। पूरे जो विश्व स्तर पर जितने भी देश हैं उनमें समानता रहे। संयुक्त राष्ट्र यह राष्ट्रों के बीच लोकतांत्रिक समानता स्थापित करता है। समान अधिकारों के आत्मनिर्णय और उद्देश्य के आधार पर राष्ट्रों के बीच क्या करता है, मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए रखने का एक तरीके से कार्य करता है। और विश्व शांति को मजबूत करने के लिए और अन्य उपयुक्त उपाय प्राप्त करना भी एक इसका क्या है, उद्देश्य है। अगर मैं अब इसके कार्य बोल दूं कि यूएनओ के क्या क्या कार्य हैं, अगर पेपर में आपसे मान लीजिए उद्देश्य ना पूछकर आपसे कार्य पूछ लेते हैं, तो क्या आप कार्य नहीं लिख पाएंगे कि इसके क्या कार्य हैं? आप लिख लेंगे ना कि हाँ आ, कि विश्व में शांति स्थापना करने का इसका कार्य है, अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं को हल करने का इसका कार्य है, लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक स्थापित करना इसका कार्य है, युद्धों को युद्धों से बचाने का कार्य है इसका। तो इस टाइप से आप इसके कार्य भी लिख सकते हैं। जो इसका मोटिव है वही इसके कार्य भी हो सकते हैं, बस इसके आपको पॉइंट्स को लिखने के तरीके को डिफरेंट करना होगा। ओके, अब हम देखते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख अंग, कि इसके कितने अंग हैं, जो यूएनओ है उसके क्या-क्या अंग हैं। तो इसके कुछ छह अंग हैं जिसको मैं आपको देखती हूँ। एक तो आपका महासभा हो गई, दूसरा आपका सुरक्षा परिषद, तीसरा आपका सामाजिक आर्थिक परिषद, चौथा आपका हो जाता है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, और पांचवा आपका न्याय परिषद, और छठा आपका सचिवालय। ये आपके क्या हैं, छह अंग हैं, ठीक है। ये आपके छह इंपॉर्टेंट अंग हैं। अब इनको एक एक करके मैं इसको अच्छे से आपको एक्सप्लेन करती हूँ कि महासभा आखिर में होता क्या है, इसका क्या क्या कार्य हैं। तो जो महासभा है ना, वो यूएनओ का सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है। अब इसको ऐसा क्यों कहा गया है कि महासभा इसका सबसे महत्वपूर्ण अंग है? अब आप इसके कार्य को देखेंगे ना तो आपको खुद पता चल जाएगा कि इसके आखिर में ये महत्वपूर्ण अंग क्यों कहा गया है। इसकी जो सदस्य है ना, सदस्य संख्या उतनी है जितनी संयुक्त राष्ट्र संघ की है, मतलब जितने संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्य होती, सदस्यता संख्या होती है उतनी ही महासभा की सदस्य की संख्या भी है। संयुक्त राष्ट्र संघ की बैठक साल में एक बार ज़रूर बुलाई जाती है। इसकी बैठक में एक देश अपने पांच प्रतिनिधि भेजता है, परंतु वोटिंग के समय एक देश का एक ही वोट माना जाता है, ठीक है। मतलब कि वो रिप्रेजेंट करने के लिए वो पांच प्रतिनिधि को भेजता है, परंतु जो काउंट किया जाएगा जब वोटिंग मतलब ली जाती है तो एक देश का सिर्फ एक ही वोट को माना जाता है। ये नहीं होगा कि एक देश में अगर पांच प्रतिनिधि गए हैं तो वो पांच लोगों को माना जाएगा, पांच नहीं मान के एक ही माना जाता है, यही बात कही गई है। अभी हम इसके कार्य देख लेते हैं। आपने देख लिया कि ये एक तरीके से इसको क्या कहा गया है, सबसे महत्वपूर्ण अंग कहा गया है। तो इसका आखिर में क्या कुछ अच्छा कार्य होगा तभी तो इसको महत्वपूर्ण अंग कहा गया है ना। तो महासभा में किसी भी मुद्दे पर वाद विवाद होता है, इट मीन्स कोई भी जो भी वाद विवाद अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर अगर कोई भी मुद्दा उखड़ कर आया है, कोई भी प्रॉब्लम समस्या उत्पन्न हुई है, तो उसके बारे में जो डिस्कशन होगा वो कहाँ पे होगा, वो महासभा में होता है। तो इसका एक ये कार्य है कि ये वाद विवाद मतलब इस इसके अंदर आते हैं। सेकंड आपका कि महासभा में किसी भी मुद्दे पर विचार विमर्श हो सकता है, चाहे कोई भी मुद्दा हो, चाहे वो पर्यावरण से रिलेटेड हो, मानव अधिकार से रिलेटेड हो, या फिर आपका युद्ध से रिलेटेड हो, या फिर शांति स्थापना करने से रिलेटेड कोई भी टॉपिक हो, कोई भी मुद्दा हो, उसके बारे में विचार विमर्श कहाँ पे किया जाता है, महासभा के अंदर किया जाता है। महासभा सुरक्षा परिषद की सलाह पर महासचिव की नियुक्ति करता है। आपका भी सुरक्षा परिषद में बताऊंगी कि आखिर में सुरक्षा परिषद है क्या, सुरक्षा परिषद का कार्य क्या है। सुरक्षा परिषद भी इसका एक बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट अंग है। ये जो महासभा, ये हो गई आपकी महासभा और सुरक्षा परिषद, ये दोनों आपके बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट वो हैं, क्या कहते हैं, टॉपिक, टॉपिक बोल रही हूँ, अंग, ठीक है। तो ये है कि इसकी नियुक्ति, जो महासचिव की जो नियुक्ति होती है ना, वो कौन करता है, महासभा करती है, परंतु किसकी परामर्श पर, सुरक्षा परिषद की सलाह पर करती है। जैसे कि आपने ज़रूर राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बारे में भी ज़रूर इन सब चीज़ों के बारे में चर्चा सुनी होगी कि राष्ट्रपति आ, मतलब कि मान लीजिए अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति करता है, पर किसकी सलाह पर, प्रधानमंत्री की सलाह पर। तो इस टाइप से आपने ज़रूर ये चीज़ें पढ़ रखी होंगी। तो वैसे ही है कि जो महासभा भी है ना, वो भी सुरक्षा परिषद की सलाह पर क्या करती है, महासचिव की नियुक्ति करती है। महासभा यूएनओ की सदस्य संख्या बढ़ा और घटा सकती है कि वो कितनी संख्या रखना चाहता है यूएनओ में, कितनी नहीं, तो वो महासभा डिसाइडेड करती है। ये वाद विवाद सुनती है। अब आपने देखा ना इसके क्या क्या कार्य हैं, एक तो ये वाद विवाद का डिस्कशन इस पे होता है, विचार विमर्श यहीं पे किए जाते हैं। यूएनओ की जो सदस्य संख्या है इसी पर डिपेंड, यही डिसाइड करती है महासभा कि कितनी होनी चाहिए, बढ़ी बढ़ानी चाहिए, घटानी चाहिए, ये इस पर डिपेंड करता है। महासभा यूएनओ के अन्य अंगों के चुनाव में भी भाग लेती है और महासभा इस बात की निगरानी रखती है कि कोई देश अंशदान कर रहा कर रहा है या नहीं, मतलब कि जो भी उसमें फंड जाता होगा तो वो सब देश मिलकर जो करते हैं इसके अंदर फंडिंग पैसे लगाते हैं, तो वो सब लोग कर रहे हैं, सब देश मिलकर कर रहा है कि नहीं कर रहे हैं, इसकी भी निगरानी कौन करता है, महासभा ही रखती है। महासभा शांति प्रस्ताव 1950 के तहत विश्व में शांति लाने के लिए पहल कर सकता है, ठीक है। तो ये शांति स्थापना करने के लिए नियम कानून, वाद विवाद, विचार विमर्श सब चीज़ यहीं पे होती है। अब हम देखते हैं जो नेक्स्ट अंग है उसका यूएनओ का क्या है, सुरक्षा परिषद। अब इसके बारे में हम जानते हैं। तो फर्स्ट ही तो मैं आपको बता देती हूँ ना, सुरक्षा परिषद के ना दो टाइप के सदस्य होते हैं। एक तो आपके होते हैं स्थायी सदस्य, ठीक है, दूसरे होते हैं आपके अस्थायी सदस्य। जो आपके स्थायी सदस्य होते हैं उनकी संख्या होती है टेन, सॉरी जो स्थायी सदस्य होते हैं उनकी संख्या होती है आपकी, स्थायी सदस्य की संख्या आपकी होती है फाइव, और जो आपकी अस्थायी सदस्य होते हैं मतलब कि नॉन परमानेंट होते हैं उनकी सदस्य संख्या होती है आपकी दस। अब इसके बारे में हम देखते हैं। तो जो सुरक्षा परिषद है ना, यूएनओ का सबसे महत्वपूर्ण दूसरा अंग है और इसके सदस्य संख्या कितनी होती है? टोटल फिफ्टीन होती है, स्थायी और अस्थायी को ही मिलाकर। परंतु जो स्थायी अस्थायी होती है उसकी दस होती है और जो स्थायी होती है उसकी पाँच होती है। और जो ये पाँच जो सदस्य संख्या होती है ना, इनके पास अपना वीटो पावर होती है। जैसे आपने ज़रूर सुन रखा होगा कि राष्ट्रपति के पास वीटो पावर होती है, निषेध अधिकार की शक्ति होती है। तो वो वीटो पावर अगर आप वहाँ पर समझ रहे होंगे तो बहुत अच्छी बात है, आपको यहाँ पे समझने में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट मैं आपको यहाँ पे भी बता देती हूँ कि वीटो पावर का मतलब क्या होता है। अभी मैं इसमें आपको ये पहले पढ़ देती हूँ कि आपने देखा कि दस अस्थायी सदस्यों को महासभा दो वर्षों के लिए चुनती है, उसके बाद क्या हो जाती है, ये फिर दोबारा से इसके चुनाव होते हैं। जबकि अमेरिका, फ्रांस, चीन, रूस और ब्रिटेन इसके क्या हैं, हमेशा के लिए स्थायी सदस्य हैं। और इन पाँच सदस्यों के पास क्या होती है, वीटो पावर प्राप्त होती है। अब ये वीटो पावर का किस टाइप से यूज़ करते हैं वो अब मैं बताती हूँ आपको। जैसे वीटो पावर का अर्थ ही क्या होता है कि निषेध नि, निषेधिकार मतलब कि मना करना, वीटो मतलब मना करना, ठीक है। तो इसमें क्या होता है ना कि मान लीजिए कोई नियम कानून बनाए जाते हैं, ठीक है, नियम कानून बनाए जाते हैं, तो ये जो पांच देश मैंने आपको बताया ना कि अमेरिका हो गया, फ्रांस हो गया, चीन, रूस और ब्रिटेन, ये इनके पास ऐसा राइट होता है ना कि अगर कोई नियम कानून बने, अगर वो इनको पसंद नहीं आते हैं तो वो क्या कर सकते हैं, वो अपनी वीटो पावर का अधिकार का यूज़ करके उसको, उस कानून को नहीं बना सकते हैं। तो इसमें यही है ना कि सुरक्षा परिषद में किसी भी निर्णय के लिए पंद्रह सदस्यों में से नौ सदस्यों का सहमत होना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। अगर कोई भी नियम कानून निर्णय लिया जा रहा है, कोई भी बनाया जा रहा है चार्टर, तो अगर उसके अंदर आपको उसको पास करना है तो कम से कम पंद्रह में से नौ को तो क्या होना चाहिए, उसके लिए अग्री होना चाहिए, उस अग्री उस निर्णय के लिए वो क्या होना चाहिए, उनको सहमत होना चाहिए नौ सदस्यों को, जिनमें से पांच स्थायी सदस्यों का सहमत होना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। यदि कोई एक सदस्य भी सहमत ना होना तो वो निषेध अधिकार का प्रयोग करता है, तो कोई भी क्या नहीं कर पाएगा, उस फैसले का, उस निर्णय को पास नहीं हो सकता। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मान लीजिए कि कोई नियम कानून बन रहा है और उनमें से उन पांच जो देश हैं, अमेरिका, रूस और फ्रांस, इन सब में से अगर कोई भी उनमें से एक देश भी मना कर देता है तो वो क्या नहीं होगा पाएगा, जो कानून है वो नहीं बन पाएगा। इसलिए उनमें से जो पांच जो स्थायी सदस्य हैं उनका तो हाँ में होना ज़रूरी ही होता है। बाकी जो दस जो अस्थायी सदस्य हैं उनमें से कुछ मान भी जाएं तो भी ठीक, ना माने तो भी ठीक, मतलब कि नौ का कंपलसरी है आपका होना, और नौ में से भी पाँच तो ये स्थायी वाले ही होने चाहिए, बाकी जो चार हैं वो आपके अस्थायी सदस्य में से हो सकते हैं। तो यही है कि अतः सुरक्षा परिषद में पांच स्थायी सदस्यों के हाथ की क्या होती है, एक तरीके से कठपुतली के रूप में ही माना जाता है। क्योंकि कोई भी फैसला मान लीजिए आप बनाने के लिए लेके जा रहे हैं और उनमें से किसी एक देश ने मना कर दिया, मान लो कि कोई नियम कानून बन रहा है, अमेरिका ने मना कर दिया कि नहीं हमें इस मैं इस चीज़ से वो नहीं हूँ, अग्री नहीं हूँ, तो क्या वो कानून बनेगा? नहीं बनेगा। फिर ऐसे ही दूसरा कानून बनाया, दूसरा हमने कोई कानून बनाने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ ने, अर्जी करी और फिर दूसरे किसी और स्टेट ने मना कर दिया। तो एक तरीके से क्यों कहा गया कि कि यूएनओ क्या है, एक तरीके से इसकी हाथ की एक कठपुतली बनकर रह जाता है, जो सुरक्षा परिषद के जो पाँच स्थायी सदस्य हैं उनके। इन पाँच स्थायी सदस्यों के आप नेम याद कर लेना, पेपर में आप लिख देंगे तो बहुत अच्छी बात है। अमेरिका, फ्रांस, चीन, रूस, ब्रिटेन, ठीक है। अब हम देखते हैं कि सुरक्षा परिषद के कार्य और शक्तियाँ क्या होती हैं। जैसे कि आपने अभी महासभा की शक्तियाँ कार्य देखे कि यहाँ पे हम वाद विवाद का विचार विमर्श कर सकते हैं, कोई भी वाद विवाद से रिलेटेड कोई भी टॉपिक हो यहाँ पे सुनवाई की जाती है उसकी महासभा में, या फिर कोई कानून बनाना है तो उससे रिलेटेड नियम कानून डिसाइड किए जाते हैं। ऐसे आपके सुरक्षा परिषद का क्या कार्य है इसके हमें देखते हैं। तो इसका कार्य है कि विवाद वाले देशों के बीच क्या करना, बातचीत कराना, कि जो विवाद जिन देशों के बीच है, मान लीजिए अभी फ़िलहाल यूक्रेन और रूस का युद्ध चल रहा था, तो इनमें इन देशों के बीच में बातचीत कराने का जो कार्य है वो किसको किया दिया जाएगा, सुरक्षा परिषद को दिया जाएगा। आपको, आप समझ रहे हैं ना ये छह अंग आखिर में क्यों दिए गए हैं अलग अलग। अब आप मान लीजिए कि आपके ऑफिस हैं, आप एक ऑफिस है, मतलब वो जैसे कि कोई ऑफिस है, उसके आप वो हैं मैनेजर हैं। अब मैनेजर हैं आप, ठीक है, परंतु इसके अंदर भी आपको कितने बहुत से लोगों को रखना पड़ता है, बहुत से अलग-अलग डिपार्टमेंट को अलग-अलग चीज़ को संभालने के लिए अलग-अलग लोग होते हैं। जैसे आप बैंक में ही जाते हैं, बैंक में कैशियर कोई कोई और देता है और चेक कोई और पास करवाता है, या फिर पैसे निकालता कोई और है, डाल डलवाने के लिए कोई और पर्सन बैठा रहता है। तो इस टाइप से अलग-अलग चीज लोग डिवाइडेड होते हैं। वैसे ही सेम इसके अंदर भी है कि एक संस्था है, बट संस्था के अंदर बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्या हैं, वो रखी गई हैं, संस्थाएँ रखी गई हैं, जिसमें ये काम यही काम करेगा। मतलब मान लीजिए अगर वाद विवाद से रिलेटेड उनसे बातचीत करवानी है तो वो सिर्फ ओनली कौन करेगा, सुरक्षा परिषद करेगा। और अगर उनमें वाद विवाद है उसकी सुनवाई कहाँ पे की जाएगी तो वो महासभा में की जाएगी। तो इस टाइप से ये अलग-अलग डिपार्टमेंट में बांटा गया है। अब आप समझ चुके होंगे कि क्यों ये जो छः अंग हैं इनका हमें पढ़ना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो इसके अंदर ही है। अगर आप किसी ऑफिस के बारे में पढ़ते हैं तो आप उसके अंदर रहने वाले लोगों के बारे में भी तो पढ़ेंगे ना, उनके उसके अंदर कौन-कौन लोग काम कर रहे हैं, कैसे-कैसे लोग हैं, क्या-क्या किस-किस पोस्ट पे कौन-कौन लोग हैं, इनके बारे में जानेंगे तो सेम यही चीज़ है। तो सेकंड पॉइंट है, विवाद वाले देशों के बीच में मध्यस्थता करवाना, बातचीत करवाना, वही बात हो गई है कि ठीक है, विश्व में शांति और सुरक्षा को बनाए रखना इसका कार्य है। आक्रमणकारी देश के विरोध आर्थिक और सैनिक प्रतिबंध लगाना भी एक इसका कार्य है कि सैनिक प्रतिबंध लगाया जाए या युद्धों को रोकना, सुरक्षा परिषद महासभा को सलाह देकर महासचिव की नियुक्ति करवाना। तो यही है सुरक्षा परिषद का एक कार्य। तो यहाँ पे आपने ऊपर ही देख लिया था महासभा के कार्य में कि महासभा क्या करता है, महासभा इसकी सलाह पर ही कार्य करता है, मतलब महासभा इसकी सलाह लेकर ही क्या करता है, महासचिव की नियुक्ति करता है।
नेक्स्ट इसका कार्य सुरक्षा परिषद का कि आक्रमणकारी देशों के विरुद्ध सैनिक कार्रवाई भी भी करती है, ठीक है। थर्ड अब आपका आ जाता है सामाजिक आर्थिक परिषद। जो ये संयुक्त राष्ट्र संघ का जो थर्ड अंग है वो क्या है, सामाजिक आर्थिक परिषद। अब इसका क्या कार्य है, तो सामाजिक आर्थिक परिषद में कुल 54 सदस्य होते हैं, जिनमें से एक तिहाई सदस्य तीन वर्ष के बाद क्या हो जाते हैं, रिटायर्ड हो जाते हैं और नए सदस्यों का चुनाव महासभा द्वारा किया जाता है। तो आपने देख लिया कि इसमें जो, जो वन थर्ड मतलब 54 का वन थर्ड आप करिए तो जो आपके वो हैं अट्ठारह जो सदस्य होंगे ना, वो हर तीन वर्ष में क्या होते रहेंगे, रिटायर्ड होते रहेंगे और फिर न्यू सदस्य आते रहेंगे। तो इस टाइप से चलता रहता है ये प्रक्रिया, मतलब एक तरीके से कभी भंग नहीं होगी, ये परमानेंट ही रहेगी, परंतु जो एक तिहाई जो सदस्य हैं वो हमेशा क्या होते रहेंगे, रिटायर्ड होते रहेंगे तीन साल के बाद। तो यही है कि सामाजिक आर्थिक परिषद विश्व स्तर पर सामाजिक आर्थिक विकास के लिए अनेक कार्यक्रम चलाता है कि जो देशों के बीच में क्या हो सके, सामाजिक आर्थिक विकास हो सके, ये इसके बारे में कार्यक्रम चलाता है। जो आपका ये है सामाजिक आर्थिक जो परिषद है, इसका एक ये कार्य है, ठीक है। आपने देख लिया कि सामाजिक आर्थिक परिषद का क्या कार्य है कि सामाजिक आर्थिक स्थिति अच्छी हो सके देशों के बीच में, वो इसके, इससे रिलेटेड क्या करता है, रूल रेगुलेशंस को बनाता है। यह परिषद सामाजिक आर्थिक विकास से संबंधित कार्य करती है, इसलिए इसके अधीन अनेक एजेंसियां और संस्थाएं कार्य करती हैं। नेक्स्ट आपका यही जो इसकी एजेंसियां हैं वो किस किस टाइप की बनाई गई हैं, जो सामाजिक आर्थिक एजेंसियां हैं। तो आपने देखा कि world world trade organisation W T O, कृषि खाद्य आपका संगठन हो गया, या फिर अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन हो गया, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष हो गया, विश्व बैंक हो गया, ठीक है, और संयुक्त राष्ट्र संघ, यही सब क्या है, ये सब क्या करते हैं, ये सब सुनिश्चित करते हैं ना आर्थिक सामाजिक स्थिति कि देश में कैसी चल रही है। अब जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या करता है, व्यापार से रिलेटेड नियम कानून बनाता है। ऐसे आपका खाद वाला जो हो गया, ये आपके फूड से रिलेटेड, फूड एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई भी नियम कानून बनाएगा। ऐसे आपका जो ये मुद्रा कोष हो गया, वो आपके जो I am F है, ये क्या करता है, जो जितनी भी फंडिंग होती है इससे रिलेटेड नियम कानून बनाएगा, या वर्ल्ड बैंक हो गया। तो ये सबका अपना अपना अलग अलग कार्य होता है और ये इन्हीं एजेंसियों के एक तरीके से स्थाप ये कार्य करती हैं। यही चीज़ इसमें लिखी है कि सामाजिक आर्थिक परिषद विश्व स्तर पर सामाजिक आर्थिक विकास के लिए अनेक कार्यक्रम चलाती रहती है, जिससे क्या हो, आ, किसी भी देश में जो सामाजिक और आर्थिक जो स्थिति है वो अच्छी हो। तो इसलिए इसने इन इन टाइप की जो एजेंसियाँ हैं वो अलग अलग टाइप से अपना कार्य करती रहती हैं। नेक्स्ट आपका फोर्थ अंग है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। अब न्यायालय नेम से पता चला कि कोर्ट, अब इसमें क्या होगा, इसमें यही है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में कुल पंद्रह न्यायाधीश होते हैं, जिनमें से एक तिहाई सदस्य प्रति तीन वर्ष के पश्चात सेवानिवृत्त हो जाते हैं और नए न्यायाधीशों का चुनाव क्या करती है, महासभा करती है, क्योंकि चुनाव क्या करवाने का काम किसका है, महासभा का है। अभी आपने ऊपर पढ़ा भी कि महासभा क्या करती है, जो जितने भी यूएनओ के सदस्य कितनी संख्या रखनी चाहिए उसको घटाना बढ़ाना इसी के हाथ में होता है, चुनाव करवाना ये भी महासभा के काम में होते हैं। तो यही है कि जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में पंद्रह न्यायाधीश होते हैं और उसके जो वन थर्ड जो न्यायाधीश है, मतलब कि जो पांच वो होते हैं न्यायाधीश, उनको क्या किया जाता है, रिटायर कर दिया जाता है हर एक तीन वर्ष के, तीन वर्ष के में, ठीक है। और नए न्यायाधीशों का चुनाव महासभा करते हैं, परंतु इसमें केवल वही न्यायाधीश नियुक्त हो ज्ञात होते हैं जो अपने देश में सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने की योग्यता रखते हैं, ठीक है। तो इसमें यही है कि उन्हीं न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है जो क्या हो सकते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की जिनमें क्या होती है, एबिलिटी होती है, जिनमें ये योग्यताएं होती हैं, वही इसके न्यायाधीशों में भी एक तरीके से पार्टिसिपेट करते हैं। नेक्स्ट है, यही इसकी कार्य और शक्ति हम देख लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की। तो इसका कार्य क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय सुरक्षा परिषद और महासभा का को कानूनी सलाह देता है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय क्या करता है, अंतर्राष्ट्रीय संधियों और कानूनों की व्याख्या करता है। इट मीन इंटरनेशनल लेवल पे ये उनको आ, कोई भी नियम कानून से कोई भी संस्था काम करे, जैसे अब सुरक्षा परिषद ही है, ये आप क्या करती है, देशों में मध्यस्थता बनाने का कार्य करती है, उनमें बातचीत कराने का कार्य करती है। तो वो कानून मतलब कानून में रहकर कोई भी कार्य करे, ये कौन निगरानी रखता है, ये अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इसकी निगरानी रखता है कि कोई भी काम कोई भी व्यक्ति कर रहा है तो वो क्या करे, रूल रेगुलेशन में रहकर ही वो काम करे। जैसे कि आपने अपने अब हमारे यहाँ के कोर्ट होते हैं, जो सर्वोच्च न्यायालय हो गया, हाई कोर्ट हो गया, या फिर आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो गया, वो क्या करता है, अगर कोई व्यक्ति गलत कार्य करता है, कोई व्यक्ति गलत दिशा में कोई भी कार्य करने लग जाता है, तो उसको क्या की जाती है, उसको कोर्ट के द्वारा सज़ा दी जाती है, उसको सज़ा सुनाई जाती है कि वो क्या ना करे, वैसी दोबारा से गलती ना करे और फिर वो उसको क्या कर सके, आ, सही ट्रैक पे ला सके। तो वैसे ही जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है आपके संयुक्त राष्ट्र संघ के अंदर, ये क्या करेगी, ये भी तो यही काम करेगी ना, जो इसके अंदर जितने भी जो छः संस्थान हैं उनको इस तरीके से वो काम करवाएगी कि वो काम अपना क्या कर सके, कानून में रह कर कर सके, बिना कानून के बाहर जाके ये कोई भी मतलब अपना आ, कोई भी कानून के बाहर जाके क्या नहीं कर सके, कोई भी संस्थान कोई गलत कार्य ना कर सके। तो ये इसमें यही करा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय सुरक्षा परिषद और महासभा को कानूनी सलाह देता है और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय अंतर्राष्ट्रीय संधियों और कानूनों की व्याख्या भी करता है। नेक्स्ट इसका कार्य है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में सुरक्षा परिषद द्वारा लाए गए विवादों को सुनवाई भी करता है। जो भी विवाद लाए जाते हैं, जो भी उनमें आपस में सहयोग बनाना होता है, तो अगर वो विवाद सॉर्ट आउट नहीं होते तो वो न्यायालय में जाते हैं वो मामला, और न्यायालय में जाकर वो क्या करता है, उनकी सुनवाई करता है। ऐसे आपका फिफ्थ हो गया न्यास परिषद। अब ये न्यास परिषद क्या है? न्यास परिषद ऐसे देशों का प्रशासन चलाने के लिए बनाई गई थी जो ये एक तरीके से नहीं समाप्त भी हो गई है, ये जो हमें इस टाइम पे ये एग्जिस्ट नहीं करती है, परंतु मैं आपको इसके बारे में पढ़ा देती हूँ कि न्यास परिषद ऐसे देशों का प्रशासन चलाने के लिए बनाई गई थी जो अपना प्रशासन स्वयं नहीं चला सकते। यह परिषद अपने अधीन दिए गए देशों को इस योग्य बनाने का प्रयास करती है कि वह अपना प्रशासन चला सके। It means उनके लिए बनाई गई थी जो अपना एक तरीके से अच्छे से कोई देश मान लीजिए कि अब अब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, उस टाइम पे सब देशों की एक जैसी तो स्थिति होगी नहीं। कई देश ऐसे होंगे जो बहुत ज़्यादा कमज़ोर होंगे, जो अपना एक तरीके से शासन भी सही तरीके से नहीं चला पा रहे होंगे, अपनी डेमोक्रेसी को सही तरीके से सुचारू रूप से नहीं चला पा रहे होंगे। तो उनके लिए क्या बनाई गई थी, न्यास परिषद बनाई गई थी कि क्या कर सके, वो इनकी हेल्प कर सके। जब ये बनी थी तब इसके अधीन कितने देश थे, ग्यारह देश थे, परंतु वर्तमान में इसके अधीन कोई भी देश नहीं है, इसलिए इसे क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया, क्योंकि अब तो सब देश क्या हो गया है, एक तरीके स्टेबल कंडीशन में आ गए हैं। तो क्या अभी इसके अंदर कोई भी देश इन्वॉल्व होगा, नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो अपने अपने जो रूल रेगुलेशन है, अपने जो देश है उसको सही तरीके से कोई भी देश क्या कर पा रहा है, चला पा रहा है। कोई भी अब इसके अंदर कोई देश ही नहीं रहेगा, तो इसलिए इसको क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया। तभी मैंने आपको कहा कि ये जो न्यास परिषद है ये क्या हो चुकी है, आज के टाइम पे एग्जिस्ट नहीं करती है। इसके अधीन आखिर देश, जो आखिरी देश था वो 1994 में पलाऊ स्वतंत्र हो गया, ठीक है। तो ये इसके अंदर जो आखिरी जो देश था वो भी स्वतंत्र हो गया था 1994 तक। अब हम देखते हैं सचिवालय। सचिवालय इसका जो छठा अंग है Sanyukt rashtra sangh का। तो सचिवालय Sanyukt rashtra sangh का एक महत्वपूर्ण प्रशासनिक अंग है, ठीक है, जिसका कार्य क्या है, यूएनओ के विभिन्न अंगों द्वारा लिए गए नियमों और लागू को लागू करना। जो भी महासभा ने नियम बनाए हैं, मान लीजिए महासभा ने जो यूएनओ की जो सदस्य संख्या उसको बढ़ा दी, अब वो जो नियम को लागू करने का किसका कार्य है, वो सचिवालय का हो गया। और इसके सर्वोच्च अधिकारी को महासचिव कहते हैं, जो इसका मेन हेड होता है उसको क्या कहा जाता है, महासचिव कहा जाता है। और महासचिव इस टाइम पे कौन है, एंटोनियो गुटरेस है। और इसकी जो पहले भूतपूर्व, इससे जो पहले मतलब पास्ट में जो थे वो कौन थे, बान की मून। ये तो बहुत बच्चों बच्चों को भी याद हो गया होगा, अगर जैसे आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा होगा तो आपको ज़रूर ये चीज़ पता होगी कि वर्तमान महासचिव एंटोनियो गुटरेस थे। इसके सर्वोच्च अधिकार क्या कहते हैं, जिसका कार्य क्या होता है, यूएनओ के विभिन्न अंगों द्वारा लिए गए नियमों को लागू करना, और इसके सर्वोच्च अधिकारी को महासचिव कहते हैं। और महासचिव की नियुक्ति सुरक्षा परिषद की सलाह पर महासभा द्वारा ही की जाती है। जैसे कि आपको मैंने ऊपर बताया भी, महासभा के टॉपिक में भी, सुरक्षा परिषद के टॉपिक में भी, और यहाँ पे मैं सचिवालय के टॉपिक में बता रही हूँ। सचिवालय क्या, सचिवालय को कौन वो करता है, सच महासचिव को कौन नियुक्त करता है, महासभा करती है, परंतु किसके उस पर परामर्श पर, संयुक्त राष्ट्र सॉरी सुरक्षा परिषद की सलाह पर, ठीक है। तो यही है। और इसका क्या कार्य होता है, जो सचिवालय होता है इसका कार्य होता है जो भी नियम कानून बनाए गए हैं उनको क्या करना, एग्जीक्यूट करना, उनको लागू करने का, ठीक है।
और अब यही हम देख लेते हैं सचिवालय के कार्य और शक्तियाँ कि महासचिव यूएनओ के सभी अंगोला की बैठकों में भाग लेता है और कार्यवाही की रिकॉर्ड करता है, जिससे कि क्या कर सके वो उसको लागू कर सके। सुरक्षा परिषद का ध्यान ऐसे विषयों की ओर आकर्षित करता है जिससे विश्व शांति भंग हो सकती है। तो ये इसका एक ये भी कार्य है कि क्या करें, जो सचिव, जो महासचिवालय होता है उसका एक ये भी कार्य होता है कि ये सुरक्षा परिषद का जो ध्यान है वो इस ओर आकर्षित करे कि क्या क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है, क्या क्या जो चीज़ें हैं वो युद्ध को जन्म दे सकती हैं। महासचिव यूएनओ के सभी निर्णयों को लागू करवाता है, ठीक है। यही इसका जो अभी आपने ऊपर कार्य भी मैंने बता दिया था कि यूएनओ के विभिन्न अंगों द्वारा लिए गए नियमों को लागू करना होता है, इसका कार्य है। इसमें ऐसे यही नोट लिख रखा है कि जैसे कि आप सभी को पता ही है कि वर्ष 2022 में रूस और यूक्रेन का युद्ध काफ़ी डराने वाला युद्ध था, क्योंकि कई देशों को डर है कि कहीं इस युद्ध में तीसरा विश्व युद्ध ना शुरू हो जाए। आपने जब स्टार्टिंग में सुना होगा कि रूस और यूक्रेन में युद्ध हो रहा है तो आपको भी बहुत मतलब हुआ होगा कि भारत किसकी साइड लेगा, रूस की साइड लेगा कि यूक्रेन की साइड लेगा। बट आपने देखा कि मोदी जी ने कितने अच्छे से इस चीज़ को वो कर रखा है, सही तरीके से रख रखा है। तो यही चीज़ें हैं कि लोगों जब युद्ध होने लग जाता है ना, जिसमें बहुत ज़्यादा परमाणु का यूज़ होने लग जाता है, तो लोगों में बहुत ये मतलब डर की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। हर देश में ये डर की स्थिति कायम हो जाती है कि क्या अब इससे आगे क्या हो सकता है, कहीं तृतीय विश्व युद्ध तो नहीं हो जाएगा। तो इस टाइप की यही बात इसमें लिखी गई है। अब हम देखते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख संस्था की बहुत सी एजेंसियाँ होती हैं जो संयुक्त राष्ट्र संघ की अब किस टाइप की हैं। एक तो आपकी हो गई यूनेस्को, ठीक है, संयुक्त राष्ट्रीय शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, United Nation Education Scientist and Cultural Organisation, ठीक है, ये है इसकी फुल फॉर्म। तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? 1945 में लंदन में हुई थी। इसकी एक साधारण सभा होती है जिसके सभी सदस्य देश इसके प्रतिनिधि होते हैं और इसका कार्यालय कहाँ पे है? पेरिस में होता है। मतलब कि नॉर्मल सी एक वो होती है क्या कि इसके जो जितने भी सदस्य देश होते हैं ना वो इसके क्या कहते हैं, रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। अब इसका कार्य क्या है यूनेस्को का, तो जैसे कि इसके नेम से पता चला है कि शिक्षा, संस्थान और सांस्कृतिक इन सब चीज़ों पे बल दिया गया होगा। तो शिक्षा, विज्ञान, संस्कृति के माध्यम से राष्ट्रों के बीच परस्पर सहयोग बनाना इसका कार्य है। दूसरा इसका कार्य है कि प्रौढ़ शिक्षा का प्रसार करना और इसके लिए सेमिनार का भी आयोजन करना कि जो प्रौढ़ शिक्षा, आप प्रौढ़ अवस्था के बारे में आपने पढ़ रखा होगा, प्रौढ़ अवस्था कब से कब तक होती है, मान लीजिए आपकी 25 से आपकी जब तक आप मतलब एक तरीके वृद्ध अवस्था में नहीं चले जाते तब की अवस्था को प्रौढ़ अवस्था कहते हैं। तो उसी शिक्षा को उस टाइम पे जो शिक्षा ग्रहण करते हैं उसको क्या कहते हैं, प्रौढ़ शिक्षा कहते हैं, ठीक है। तो इस टाइम पे इसका क्या उद्देश्य है कि प्रौढ़ शिक्षा का भी प्रसार करना।
ऐसे इसका थर्ड इसका कार्य है कि संसार के वैज्ञानिक के बीच आपस में संपर्क को बढ़ाना भी इसका कार्य है, क्योंकि आपने देखा ना इसकी फुल फॉर्म में ही है, देख लीजिए आप, अगर देखना, अगर आपको उसका काम समझ नहीं भी आ रहा होगा ना तो इससे आप देख लेना। यूनाइटेड नेशन एजुकेशन के क्षेत्र में आगे बढ़ाना, साइंटिस्ट वो वैज्ञानिक के क्षेत्र में आगे बढ़ाना, कल्चरल सांस्कृतिक क्षेत्र में आगे बढ़ाना, तो इसका एक ये तीनों क्षेत्र में क्या करना है, इनको आगे बढ़ाने का इसका कार्य हो सकता है। तो आप इस तरीके से भी इसको याद रख सकते हैं अगर आपको पेपर में पॉइंट्स याद नहीं आते हैं तो। मैंने आपको एक तरीका बता दिया। संसार के वैज्ञानिक के बीच आपस में संपर्क बढ़ाना एक इसका ये भी कार्य है। विज्ञान, सामाजिक विकास और शिक्षा के अध्ययन के लिए छात्रवृत्ति देना, ठीक है। अब हम देखते हैं सेकंड संगठन है आपका W H O, World Health Organization, ठीक है, विश्व स्वास्थ्य संगठन। इसकी स्थापना 1945 में हुई थी और इसका उद्देश्य क्या होगा, संसार को स्वस्थ बनाए रखना। इट मीन्स जो देश में महामारी, इन ऐसी ऐसी कोई भी चीज़ों के बारे में अगर कोई भी चीज़ें होती हैं तो उसके बारे में जो डब्ल्यू एच ओ है वो जल्द से जल्द कोई भी एक्शन, जैसे आपने कोरोना के टाइम पे भी देखा होगा कि कितनी ज़्यादा गाइडलाइंस वो हो रही थी, सर्कुलेट हो रही थी डब्ल्यू एच ओ के थ्रू कि ऐसे करना है, वैसे नहीं करना है, ये चीज़ें होनी चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, ये देश में ये, ये इस टाइप की वैक्सीन बन गई है। मतलब डब्ल्यू एच ओ इन सब चीज़ों का ध्यान रखा था ना उस टाइम पे, कोरोना के टाइम पे, आप सबको याद होगा। तो यही है कि इसके लिए एक मलेरिया, पैदिक आदि बीमारियों की रोकथाम के लिए टीके लगवाना, कि इस बीमारी की कैसे रोकथाम कर सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में जो भी कार्य होंगे वो कौन करता है, डब्ल्यू एच ओ करता है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। उनके स्वास्थ्य की जांच करता है और स्वास्थ्य को ठीक रखने के उपाय भी बताता है। आपने ज़रूर गाइडलाइंस भी देखी होंगी कि डब्ल्यू वो जब कोरोना फैला था तो उस टाइम पे हमें घर से नहीं निकलना, या फिर जो भी आपके जो देश की जो सरकार है वो जो गाइडलाइंस जारी कर रही है आप उसका सही तरीके से पालन करें। तो इस टाइप की हर देश के लिए भी ये जो डब्ल्यू एच ओ ना वो हर एक देश के लिए क्या करता है, गाइडलाइंस जारी करता है कि आपके अगर देश के अंदर ये प्रॉब्लम है, अगर ये भी महामारी फैली हुई है, ये वैश्विक स्तर पर कोई भी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं तो आपको ये ये कदम उठाने चाहिए। इसके लिए वो क्या करता है, नियम कानून को लागू करता है डब्ल्यू एच ओ। तो इसका ये कार्य है। थर्ड ऐसी आपकी संयुक्त राष्ट्र संघ की संस्था में आ जाती है खाद्य और कृषि संगठन, जो आपका एफ ए ओ है, ठीक है, food agriculture organisation, food and agriculture. तो खाद्य और कृषि संगठन, इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। इसका कार्यालय इटली के रोम नगर में है। जो आपको ये फूड से आप याद रख सकते हैं, रोम शहर मैं कैसे याद रखूँ, मतलब कैसे आपको बताऊँ, मुझे तो ये याद रहता है, बट क्योंकि बहुत यूनिक नेम भी है थोड़ा सा ये फूड एंड एग्रीकल्चर वाला, और ये रोम शहर भी थोड़ा सा बोल बोलने में आपको वो लग रहा होगा, तो ये याद हो जाता है इसलिए कि हाँ रोम में है। और यह पिछड़े देशों में अपने विशेषज्ञ भेजता है और उच्च और अच्छे उपकरणों के प्रयोग पर बल देता है कि जो जितने भी मतलब जहाँ पर अच्छे से किसी को खाना प्रोवाइड नहीं हो पाता है, जहाँ पे उनको हेल्दी न्यूट्रिशन फ़ूड नहीं प्रोवाइड हो पाता, वहाँ का ये सर्वे करता है। सर्वे करके अगर वहाँ पे किसी चीज़ की पोस्ट कमी होती है तो उनको पूरा करने की कोशिश करता है, जो food and food and agriculture organisation है। तो इसका ये कार्य है कि ये जो जितने भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी चीज़ें होंगी या फिर आपकी खाद से रिलेटेड जो भी जिस देश में भी जो भी महामारी चल रही होगी भूख से रिलेटेड, तो वो इन सब चीज़ों को क्या कर सके, बैलेंस कर सके, इसका ये कार्य होता है। फोर्थ है आपका अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन, ठीक है, I L O. इसका जो कार्यालय है वो कहाँ पे, जिनेवा में है। और ये इसके ना कार्यालय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। आपके नॉर्मल जो एग्ज़ाम्स होते हैं ना, ऑब्जेक्टिव टाइप के जो एग्ज़ाम्स होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा काम आएगा। जितने भी आप सी बी टी एग्ज़ाम्स देते होंगे उनमें जो कार्यालय है ना, ये आपका स्टैटिक जी के का पोर्शन हो जाता है। तो इसमें ये क्वेश्चन आ जाते हैं कि मान लीजिए मजदूर संगठन का वो कहाँ है, कार्यालय कहाँ है। इसका मुख्य कार्य है संसार के मजदूरों के जीवन के स्तर को उठाना और उनके काम के घंटे निश्चित करना। इट मीन्स कि किसी भी मजदूर से आठ घंटे से ज़्यादा काम ना करवाए। आप जानते हैं कि आपकी जो जॉब होती है वो नाइन टू फाइव की जॉब होती है, आपको ज़्यादा आठ घंटे से कोई भी ज़्यादा मजदूर क्या नहीं करवा सकता, काम नहीं करवा सकता। तो ये इन सब चीज़ों के बारे में वो करता है, सुनिश्चित करता है कि किसी के साथ भी क्या ना हो, श्रम बल का प्रयोग ना किया जाए और उनका शोषण को रोकने के भी नियम कानून बनाता है। ये मजदूर का जो शोषण होता है, पहले के टाइम पे आप देखते भी होंगे कि पहले बच्चों को भी काम पे लगा दिया जाता था फैक्ट्रीज़ के अंदर, परंतु सरकार ने धीरे धीरे करके इसको नियम लाया। प्लस आपके, आप जानते भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन जो है आपका, आपका आर्टिकल जो आपका ट्वेंटी वन है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ट्वेंटी वन आर्टिकल है, उसके अंदर भी आप देखते होंगे कि छः से चौदह साल तक के बच्चों को बोला जाता है कि पढ़ाया जाए, काम धंधा ना करवाया जाए, उनको उनकी जो छोटी जो क्लासेस की जो शिक्षा होती है वो उनको प्रोवाइड की जाए, है ना। तो यही चीज़ें हैं कि इस टाइप के नियम कानून बनाए जाते हैं कि I L O के थ्रू भी बनाए जाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन के थ्रू, कि किसी भी किसी के साथ भी क्या नहीं किया जा सके, शोषण ना किया जा सके। ऐसे आपका हो जाता है वर्ल्ड बैंक। नेक्स्ट संस्थान है आपकी वर्ल्ड बैंक। तो द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात 1944 में ब्रेटन वुड्स संधि के द्वारा विश्व बैंक की स्थापना हुई थी और इसका जो कार्यालय है वो कहाँ पे, वॉशिंगटन डीसी में है। यह बैंक मुख्य रूप से विकासशील देशों से संबंधित होता है। जो हमारे विकासशील देश कौन होते हैं, जैसे आपका इंडिया है, भारत है, वो क्या है आपका विकासशील देश है, परंतु जो अमेरिका है वो कैसा है, विकसित देश है। क्यों? क्योंकि इसने अपने एक तरीके से अब पूरा एक तरीके से डेवलप्ड हो चुका है। जो अमेरिका है उसके अब वो बहुत ज़्यादा डेवलप्ड हो चुका है, उसको डेवलपमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। परंतु जो हमारा भारत देश है वो अभी भी क्या कर रहा है, डेवलपमेंट कर रहा है, अभी विकास कर रहा है, अभी इसकी में विकास की जो दर है वो है, चालू है, अभी ये ख़त्म नहीं हुआ है। तो यही चीज़ है कि जो वो है ना विश्व बैंक मुख्य रूप से विकासशील देशों से संबंधित होता है और यह बैंक विकासशील देशों को शिक्षा, स्वास्थ्य, परिवहन, बिजली आदि के विकास के लिए क्या करता है, कर्ज प्रदान करता है, जिससे कि क्या कर सके वो जो देश है वो अपने नागरिकों को सही सुविधा प्रोवाइड करवा सके, इसका ये कार्य होता है। ठीक है, तो आपने देख लिया। तो I hope आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। हमने इसमें जाना कि संयुक्त राष्ट्र संघ है क्या, संयुक्त राष्ट्र संघ के कार्य, उसके उद्देश्य, उसके जो आपके जो छह अंग हैं उनके बारे में हमने अच्छे से पढ़ा। तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम रहती है, अगर कोई भी टर्म्स ऐसी मेरे से छूट जाए या फिर कुछ भी रह जाता है, तो आप मुझे comment सेक्शन में comment करके पूछ सकते हैं कि। और हाँ, अगर आपको इसके नोट्स चाहिए होंगे तो मैं आपको comment सेक्शन में इसका लिंक प्रोवाइड करवा दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट करके आप इसको गेट कर सकते हैं इसकी पीडीएफ को। ओके, तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।